वोकेबलरी सीरीज़ स्टूडेंट्स की हैवी डिमांड पे मैं ये सीरीज़ स्टार्ट कर रही हूँ। बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस, कमेंट्स आए थे, they want me to start word power made easy, इसलिए मैंने एक पोल भी कंडक्ट किया था if they are ready to accept this series and should I start this, and hundred percent students ने येस में वोट दिया था। तो here we go guys. सबसे पहले हम जान लेते हैं कि क्या तरीका है, बेस्ट वे है इस तरी-, इस बुक को यूज़ करने का, जो कि ऑथर भी खुद भी रिकमेंड करते हैं, Norman Lewis. तो आइए जानते हैं। सबसे पहले ऑथर बोलते हैं कि इस बुक को डोंट रीड। डोंट रीड का मतलब है इसको एक नॉवल या फिर एक स्टोरी बुक के जैसे नहीं पढ़ना है। तो क्या करना है, हमको एक्टिव लर्निंग के थ्रू, एक्टिव पार्टिसिपेशन के थ्रू लर्न करना है। एक्टिव पार्टिसिपेशन का मतलब हुआ आपको ज़ोर ज़ोर से बोल के हर एक वर्ड को उसका फोनेटिक्स के साथ में प्रोनाउंस करना है। प्रोनाउंसिएशन भी साथ साथ में इम्प्रूवमेंट, अ, इम्प्रूव होना चाहिए आपका, जैसे जैसे आप वर्ड्स लर्न करते जाते हैं। और साथ ही साथ जब भी आप कुछ नए वर्ड्स सीख लेते हैं, कोई एक पर्टिकुलर सेशन या फिर लेसन ख़त्म करते हैं, उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसके लेसन के लास्ट में दी गई एक्सरसाइज आप ज़रूर प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस करने से होगा ये कि आपका एक रिव्यू, एक रिकैप हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा जो आपने अभी-अभी वर्ड्स को सीखा है। इमीडिएट रिकैप और इमीडिएट रिव्यू से होता है आपके जो दिमाग में अभी-अभी आपने जो सीखा है वो एक फर्मली, अ, इम्प्लांट हो जाता है। तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है चैप्टर का रिव्यू करना। दूसरी चीज़ ये है कि प्रोनाउंसिएशन, जब भी कोई भी नया वर्ड आप सीखेंगे तो प्रोनाउंसिएशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है कि अगर आप कोई वर्ड बोल रहे हैं लेकिन गलत तरीके से बोल रहे हैं तो कोई पॉइंट ही नहीं बनता है नया वर्ड सीखने का। तो इसीलिए करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के साथ हर एक वर्ड को सीखना है। आपको आपका एक्सेंट को ध्यान में रखते हुए बात करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा फोनेटिक्स को करेक्टली फॉलो करना है। कहाँ पे कैपिटल एस है, कहाँ पे स्मॉल एक्स एस है, ये सब भी ध्यान रखना है। एंड जहाँ तक प्रोनाउंसिएशन की बात है, ये सब जो पॉइंट्स की बात है, जब मैं आपको लेसन स्टार्ट करूँगी, लेसन्स के जो वीडियोज़ आएंगे उसमें ये मैं सारी चीज़ें ध्यान में रखने वाली हूँ, तो डोंट वरी अबाउट that. दूसरी चीज़ ये है कि कॉन्सोनेंट्स की जो साउंड्स होती हैं वो काफ़ी ज़्यादातर एक ही तरीके की होती है, उसमें ज़्यादा वेरिएशंस अलग-अलग वर्ड्स में नहीं होते हैं। जबकि ववल्स जो साउंड होती हैं अलग-अलग वर्ड में डिफरेंटली वो निकल के आती हैं। तो हमको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी ववल्स की जो साउंड है उनको मास्टर करने में कंपेयर टू कॉन्सोनेंट्स। तो लेकिन ये डिफ़िकल्ट बिल्कुल नहीं है, that you can be rest assured. और जो थोड़ा बहुत प्रॉब्लम भी होगा that I make sure कि मैं आपको मोस्ट ईजिएस्ट मैनर में आपको बताऊं, ताकि हमेशा के लिए वो वर्ड्स, वो पैटर्न आपके दिमाग में बैठ जाएगा। ठीक है। तीसरी चीज़ ये है कि इस बुक को, फॉलो इस बुक में फॉलो किया गया है एटिमोलॉजी मेथड। एटिमोलॉजी का मतलब होता है रूट वर्ड्स के थ्रू याद करना। उससे होता ये है कि जो आपकी लर्निंग है वो ईजी हो जाती है। दिमाग में आपको कनेक्शंस जो है वर्ड्स के एक एक वर्ड और दूसरे वर्ड में जो रिलेशन है, कनेक्शन है, वो वो डायग्राम एक तरीके से बन जाता है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे एग्जाम्पल में भी बना के दिखाया है। इस तरीके से जब हम वर्ड्स को याद करेंगे वो आसान हो जाएंगे हमारे लिए याद करना। और दूसरी चीज़, हमारे हम ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड्स, नंबर ऑफ वर्ड्स हम क्विकली लर्न कर लेंगे। And for the long run जो हमारे नंबर ऑफ वर्ड्स हैं हम बहुत शॉर्ट पीरियड में बहुत सारे वर्ड्स याद कर लेंगे। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे ईगो है, ईगो का मतलब होता है आई, मैं। अगर हिंदी में बोले तो जो खुद पे ही, खुद के बारे में ही सोचे, अपने अपने को ही इम्पोर्टेंस दे, मैं जिसको बोलते हैं। तो ईगो को हम रूट वर्ड को यूज़ करके ईगोइस्ट बना सकते हैं, ईगोटिस्ट बना सकते हैं, ईगोसेंट्रिक, ईगोमेनियाक, ईगोमेनिकल, बहुत सारे वर्ड्स ईगो से और भी होते हैं। तो इस तरीके से ये यहाँ पे मेथड फॉलो किया गया है जो कि काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। दूसरी चीज़ ऑथर ये बताते हैं कि बिफोर स्टार्ट लर्निंग, ये बुक पढ़ने से पहले आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है। आपको Parts of Speech मालूम होने चाहिए, नहीं मालूम है, कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेरीज है, डाउट्स है, नो प्रॉब्लम, मैंने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो बनाई हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ जाके देख लीजिए। पहले आपको कौन कौन से वर्ड जैसे नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब किस तरीके से एंड होते हैं, किस तरीके से जो वर्ब है उसको एडवर्ब में या फिर नाउन, प्रोनाउन, इस तरीके से किस तरीके, कैसे एक Parts of Speech से दूसरे Parts of Speech में वर्ड्स को चेंज भी किया जा सकता है, उसके ऊपर भी मैंने वीडियोस बना के रखी हैं। That also you will get in description box, तो वहाँ जाके आप पहले वो वीडियोस देख लीजिए and then you can start this book. सबसे बेस्ट तरीका इस बुक को यूज़ करने का ऑथर बताते हैं कि आपको एक साथ में इस बुक को पढ़ना नहीं है। जैसे कि मैंने फर्स्ट पॉइंट में भी बताया था, don't read this book as a novel, story book के जैसे एक ही दिन में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और उस वो बेनिफिशियल भी नहीं होगा, तो डोंट वेस्ट योर टाइम, एक ही दिन में ख़त्म करने की कोशिश मत करना। हमको सिर्फ 15 से 20 मिनट हर दिन इस बुक को देना है। जब आप मेरी वीडियो सीरीज़ देखेंगे तो just watch one video per day, और वो वीडियो देखने के बाद, समझ जाने के बाद में आप उस चैप्टर के पीछे में जो एक्सरसाइज दिए गए हैं आपको इमीडिएटली वो करना है, ठीक है। सो जल्दी आपको नहीं करनी है, हरी में नहीं रहना है, स्लोली स्लोली ये हैबिट आपको डेवलप करनी है। And once this habit get developed, आप बहुत स्पीड से आराम से जा पाएंगे बिना किसी प्रॉब्लम के। लेकिन इनिशियली आपको जल्दबाजी के के अलावा आपको धीरे धीरे अपनी हैबिट को डेवलप करना है। Revise revise revise, that is the main यहाँ पे मोटो है, मेन इसका जो थीम है वो यही होगा कि आपको रिवाइज़ करना है। देखो यहाँ पे रिवीजन और रट्टाफिकेशन में बहुत डिफरेंस होता है। आप समझ के किसी चीज़ को रिवाइज़ करोगे तो आपको वो चीज़ दिमाग में ज़्यादा अच्छे से कंफर्टेबली बैठेगी और जब भी आपको उसको उस word को दोबारा से कहीं पे यूज़ करना बहुत ही आसान तरीके से और करेक्टली आप उसको यूज़ कर पाओगे। जबकि अगर आप रट्टाफिकेशन करोगे, एक तो बहुत जल्दी आप उस word को भूल जाओगे, उसका मीनिंग कभी-कभी भूल जाते हैं, करेक्ट जगह पे यूज़ करना नहीं आता। तो रट्टाफिकेशन मत करो, रिवाइज़ करने में बिलीव करना है, धीरे-धीरे इस बुक को आपको यूज़ करना है। और जैसे मैंने आपको बताया, जैसे ही आप मेरी वीडियो देखते हो, वीडियो लेसन देखते हो इस बुक का, उसके बाद आपको एक्सरसाइज ज़रूर से ज़रूर करनी है, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको ये करनी है कि ये बुक को स्टार्ट करने से पहले it's always good आप अपनी जो प्रेजेंट आपकी वोकेबलरी है वो एक बार टेस्ट कर लीजिए। क्यों कर लीजिए? ताकि आपको पता चलेगा कि आपकी प्रेजेंट स्टैंड, आप कहाँ स्टैंड करते हैं, कितने वर्ड्स आपको मालूम है, आपकी वोकेबलरी का प्रेजेंट स्टैंडर्ड क्या है, ठीक है। और उसके बाद में जब ये बुक खरीद ख़त्म कर लेंगे, उसके बाद में वापस से एक बार चेक कर लो। कहाँ चेक करनी है ये आपको, आपका जो ये टेस्ट आपको कहाँ करना है, इस बुक में ही स्टार्टिंग में ही आपको टेस्ट अवेलेबल है, वहाँ पे आप जाके टेस्ट कर लीजिए आपकी प्रेजेंट ग्रामर, आप, आपकी प्रेजेंट वोकेबलरी को, ठीक है। बुक ख़त्म करने के बाद वापस से चेक करना and you will be astonished, you will be so happy, excited कि आपकी इतना ट्रमेंडस ग्रोथ आपकी वोकेबलरी में हो गया है। ना ही सिर्फ आपका जो वोकेबलरी डेवलप होगा, बल्कि साथ ही साथ आप एक पैटर्न सीख जाएंगे, तरीका सीख जाएंगे, जो कि बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी फ्यूचर वोकेबलरी को और ज़्यादा डेवलप करने के लिए। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक कर दो अगर आया है तो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, दोस्तों के साथ शेयर कर दो, इनवाइट एवरीबडी, क्योंकि मैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट इसका लेसन जो है वो अपलोड करने वाली हूँ। And just stay tuned, every day you have to watch one video of this book and आपकी वोकेबलरी का जो ग्रोथ होने वाला है that will be tremendous. Don't forget to follow me in Instagram and Telegram also. वहाँ पे भी मैं अपडेट्स देते रहती हूँ, पोल्स करते रहती हूँ कंडक्ट, एंड सून वहाँ पे भी मैं छोटे छोटे इनिशियली कुछ टेस्ट सीरीज स्टार्ट करूँगी and later on will become will go to a next advanced level. Share your reason why you want to learn English and this case why you want to learn or develop your vocabulary. I'll be really happy to read your comments. I'll see you very soon in my next video. Till then, take care of yourself and bye-bye.